मुझे को पायर में नहीं चपल में पहनाईए फिर देखे कमाल हाँ आप लोग थमनेल देख करके समझ गये होंगे कि आज की वीडियो हमारी किस टॉपिक पे है तो आप लोग कहां कहां से वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके जरूर बताना किस गाउं किस सहर से विलकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आप लोग कैसे हैं आसा करती हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो रोज की तरह हम ले करके आए हैं कुछ बहुत ही खास टिप्स जिससे की हम अपने काम को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो सबसे पहली टिप्स हमारी क्या ह है आप लोग देखते रहिए और बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाली है आप लोग जरूर देखना क्या होता है जैसे चद्दर कभी-कभी नहीं मन करता है कि हम चद्दर को नीचे से दबाएं तो इसके लिए आप कोई चूडी ले लिजिए जो भी एक चूड के साथ में इस तरह रवड को डबल करके लगा देना है इससे क्या होगा आपका चद्दर देखने में बहुत खुबसूरत लगेगा और आपकी चद्दर भी नहीं धर्वधर खिसकेगी नहीं आराम से एक जगे टीकी रहेगी तो इसी तरह चारो कोनों में हम बांद करके आ यूसफूल रहेगी कभी कभी मन नहीं करता है कि नीचे में दबाएं तो देखे इस तरह से हमने कोनों में बांद दिया है अब इसके बाद में आप चद्दर को चाहे जितना इधर उधर बैठेंगे फिर भी ये चद्दर आपकी कहीं खिसके नहीं जाएगी उमीद करती उसके बाद धीरे धीरे इसकी जो जाइनिंग होती है कम होती चली जाती है तो उसके लिए हम क्या करेंगे गैस चलाएं और उसके रख दीजिए कोई भी फ्राइदान रख दीजिए या बहोना कोई भी वरतन हो उसमें एक गुलास पानी डाल करके इसको चड़ा दीजिए उसके बाद में जो हमारे घर में कोलगेट के रैपर होते हैं जो खाली हो जाते हैं उसके बाद में हम इसको फेक देते हैं इसको हम फेकने के वजाए इस तरह से कट करके इसमें हम डाल देंगे और डालने के बाद में जब पानी में बॉइल आएगा तो इसमें जितना होता है सब कोलगेट निकल जाएगा कोलगेट जो होता है हमारे निश्टील के बरतन को बहुत चमक लाती है और यह जो हमारा फॉइलिन पेपर होता है इसको हम छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल देंगे इस तरह से दबा करके उसके बाद में सारे चमच इसमें डाल करके एक बॉ लेंगे अब यह जो पानी बचेगा उसका भी हम एक बहुत ही यूजफुल टिप्स है आगे आप लोग देखते रहिए अगर अच्छी लगे तो लाइक करना और अपनों के साथ में सेर जरूर करना ताकि सभी कोई स्थंड में इस तरह की टिप्स अपना करके अपने समय औ करतन हो आप इस तरह से नया कर सकते हैं जैसे कि अब यह बचा हुआ जो गरम पानी है इसको ठंडा नहीं होने देना इसी तरह अपनी सिंक में डाल देंगे तो जैसे छोटे-छोटे कीड़े होते हैं या कोई होता है तो यह हमारे मर जाएंगे और हमारे सिंक बहुत साफ जरूरी होता है क्योंकि फर्स इतनी ठर्ती है और बच्चों को जो है बहुत दिक्कत होती है सर्दी हो जाती है तो फिर बहुत समस्य आती तो इस तरह से चपल को पहनाने के बाद में आप सौक्स को पहनाएंगे तो आप छोटा बच्चा हो या थोड़ा सा बड़ा होगा जिसे चलने लगते हैं तो बच्चे तुरन निकाल के फेक देते हैं और इस तरह से पहना देंगे तो इतनी जल्दी यह निकालेंगे नहीं और आप कहीं भी घूमेंगे तो आप बच्चों के पैरों में ठंडी भी नहीं लगेगी तो इसी तरह हम दोनों में पहना देते है उसके बाद में आप इसको छोटे बच्चे हूं तो जरूर पहनाएए क्योकि इस तरह से बच्चों को ठरण सरदी नहीं लगेगी और चपल भी नहीं निकलेगा और आराम से बच्चे इसको पहन सकेंगे और इस da बहुत आराम मिलता है चलने में भी बच्चे कभी भी इसको निकाल के नहीं फेकेंगे उमीद करती हूँ ये भी टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल रहेगी अगर छोटा बच्चा है तो उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छी है तो चलिए अगली क्या होती है ये टिप्स हमारी क्या है जैसे कि हम ये पत्ता गोभी लेकर के आते हैं जो उपर के पत्ते होते हैं इनको हम निकालते हैं और इसको हम कुड़ा समझ के फेक देते हैं तो इसको फेकें नहीं और इसको आराम से निकाल लीजिए और आपके एक भी पैसा इसमें नहीं लगेगा तो इस तरह से देखिए मैंने इसमें से पत्ते निकाल लिए हैं आराम से निकाल लेना है ताकि ये तूटे नहीं तो इस तरह से निकालने के बाद इसको अच्छे से धुल लीजिए दुलने के बाद में सारा पानी इसका सुखा लेना है तो देखे ये सुख गये हैं पत्ते हमारे अब चलिए आगे इसमें हम थोड़ा सा ले लेंगे कोई भी जो ओयल होता है तेल है उसको ले लेंगे तो ये हमारा कड़वा तेल है इसको हलका गुनूना कर लीजिए ठंडा लगाना तेल multim याषि लगाने के बाद में देखे सारे पत्ते में लगा देंगे और पिर रॉ Conc reimburse कर साद 7 गरम कर करके इसको पत्ते को गरम कर करके और इस पे एक एक सिप्टी पीन लगा देंगे दाकि यह निकले नहीं इसको टाइट से लगा देना है अच्छे से और यह देखेंगे आप बिल्कुल चमतकारी होता है इससे आपकी घुटनों की दर्द जो होती है बिल्कुल जल्दी तुरंत खतम हो जाती है फिर आपक के लिए छोड़ देंगे इसी तरह और उसके बाद में आप देखेंगे दर्द आपकी बिल्कुल भी नहीं होगा तो उमीद करती हूं यह भी टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल रही होगी तो अगली टिप्स हमारी क्या है जैसे इस तरह से मुबाइल के दिए डब्बे आते हैं यह हमारे मतलब बेश्ट समझ के हम लोग फेक देते हैं कुड़े में इसको फेके नहीं इससे इतना अच्छा हमारा आगे वीडियो देखते रही है तो इस तरह से ले लिजिए सेलो टाइप इसमें हम तीन जगे सेलो टाइप लगा देंगे चाहें में छोटे-छोटे से फ्लावर होते हैं वह हम इधर उदर रखते हैं तो वह कम अच्छे लगते हैं इस तरह से इसको हम डेकरोट करके रखेंगे तो हमारे यह फ्लावर भी अच्छे लगेंगे इसको हम दिवाल पे इस तरह से थोड़ा सा दबा देंगे दबाने के बाद म आप सारे जितने भी मुवाइल के डब्बे हों उनको कभी भी ना फेंके इस तरह से अपने घर को सजा सकते हैं तो देखे कितना अच्छे से यह रख गया है अब इसी के ऊपर हम दूसरा डबा लगा देंगे और उसके ऊपर हम कोई और फ्लावर लगा देंगे तो इस तरह से हैं और बिना पैसे के बिना खर्चे के तो उमीद करती हूं यह भी टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही यूसफुल रही होगी आज की टिप्स हमारी यहीं पर एंट करते हैं तो इसमें से कौन सी टिप्स आप लोगों को लिए को सबसे ज़्यादा पसंद आई है अगर पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी न भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मैं इसी तरह की नई नई टिप्स लाती रहती हूं और आप लोगों को का समय और पैसा दोनों की बचत करने की आईडिया इस देती रहती हूं उमीद करती हू आज की हमारी ये टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही यूस्फुल रही होगी अगर अच्छी लगे तो अपनों के साथ सेर करना धन्यवाद